गाउं से जेलम रिल्वे स्टेशन जाने के लिए हमने एक चिंग्ची हायर की चिंग्ची वाले को कहने की देर थी अड़े भईया चिंग्ची जल्दी चलाओ हमने टैंप पे स्टेशन पॉइंच ना है तो स्टेशन पे जाके मलूम हुआ कि ट्रेन तो गईया एक गैंटा लेट है तो स्टेशन पे हमारे पास एक गैंटा इंकदार के लावा और कुछ है भी नहीं था तो हमने ट्रेन का एक घंटा ही तुजार किया ट्रेन की सिटी सुनते ही जैसे हमारी जान में जाना आ गई हो और ट्रेन के साथ चलने का वही तोसमें नहीं राउल पिंडी येल्वे स्टेशन के इसा महसूस हुआ कि सफर की पहली मंज़र हमने पाज कर ली तो इसके बाद सफर कासी और जी नंबाती है लेकिन कुली हम सुगार मां रहे थे लेकिन हम नहीं ना समान खुदिर राउल पिंडी वेल्वे स्टेशन से सदर मैक्रो बस्टाप पे जाने के लिए हमने एक चिंची है मैक्रो स्टेशन पे पहुंचने के बाद हम कोस्टर की तरफ चानब होएं रात को कोस्टर पे निकले और सुबह हमारी बाला कोट में होई बाला कोट से पिर हम नरान और उसके बाद हमारे सफर का बकाइदगी से अवाज दूआ यह हम नरान से तकरीबन 40-45 किलो मेटर आगे आए हैं यह एक जील है जिसका नाम है लोलसर जील और इसको लोलसर नेशनल पार्क भी कहा जाता है यह बाबुसर टाप से तकरीबन 15 किलो मेटर पीछे है और नरान से तकरीबन 45-40 किलो मेटर आगे है बहुत ही खुबसूरत जील है यह आप देखे इसके सिनमाटिक सेन्स किलों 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 झाल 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 झाल